आज के आनंद का फंडा के एपिसोड में सबसे पहले मैं एक आईपीओ को डिस्कस करने वाला हूं। देखो, मेरे इमोशंस को आप पकड़ना, ये समझना मैं किस इमोशन से बात कर रहा हूं। कंपनी का नाम है Shri Tirupati Balaji agro trading company limited. जैसे मुझे इस आईपीओ के बारे में पता चला ना, मेरे मन में सिर्फ एक फीलिंग आई, आप बीच में कहां से आ गए? अभी हम ऑलरेडी बहुत सारे दूसरे आईपीओ जिसके लिए बहुत एक्साइटेड है और रैंडमली बीच में ये आईपीओ अनाउंस हो गया, तो मैंने सोचा आपके लिए शॉर्ट में कवर तो कर देते हैं, पर रिएक्शन मैंने बता दिया with no offence to any company, और मैं कोई रिकमेंडेशन कोई टिप नहीं दे रहा हूं, बट रिएक्शन यही था मेरा। एकदम बेसिक से बात स्टार्ट करते हैं। 2001 में कंपनी इंकॉर्पोरेट हुई थी। कंपनी मैन्युफैक्चर करती है और सेल करती है F I B Cs, flexible intermediate bulk containers को। जो ये आईपीओ का साइज है वो कंपैरेटिवली काफी छोटा आईपीओ का साइज है, तो उस हिसाब से इस आईपीओ को हमें स्टडी करना पड़ेगा। फिफ्थ से नाइन्थ ऑफ सितंबर के बीच में ये आईपीओ ओपन रहेगा। टेंथ को अलॉटमेंट डिसाइड होगा, इलेवेंथ को या तो शेयर्स मिल जाएंगे वरना आपको रिफंड मिल जाएगा। ट्वेल्थ को होने वाली है लिस्टिंग। एक चीज ध्यान रखिएगा, इस आईपीओ का जो पैसा है, अगर आपने इस आईपीओ में ब्लॉक कर दिया, सपोज करते हैं आपको ये आईपीओ पसंद आया और आपने इस आईपीओ में पैसा अपना ब्लॉक कर दिया, तो इस आईपीओ का पैसा आप बजाज हाउसिंग फाइनेंस के आईपीओ में यूज कर पाओगे या नहीं कर पाओगे, ये डिपेंड करेगा आपकी अपनी बैंक के ऊपर। हो सकता है कि काफी सारे केसेस में हम इस आईपीओ का पैसा यूज भी कर नहीं पाए। ऐसा मैं क्यों कह रहा हूं, इस आईपीओ की क्लोजिंग की डेट है, जैसा हमने डिस्कस किया, क्लोज हो जाएगा ये आईपीओ नाइन्थ को और इस आईपीओ का आपको शेयर्स क्रेडिट या फिर रिफंड मिलेंगे इलेवेंथ को। मजे की बात यह है कि बजाज फाइनेंस के क्लोजिंग की डेट भी है इलेवेंथ ऑफ सितंबर ही। अब अगर आपका बैंक सुबह सुबह ही आपका पैसा रिलीज कर देता तो ऑब्वियसली आप बजाज फाइनेंस के आईपीओ में यूज कर पाओगे, पर मेजॉरिटी केसेस में कई बार ऐसा हो जाता है कि थोड़ा सा डिले हो जाता है और उस पैसे को हम यूज नहीं कर पाते। तो एक बार आप चेक कर लीजिएगा कि आपकी बैंक किस समय रिलीज करती है और उसके बाद ही प्रॉपरली फंड एलोकेशन कीजिएगा। ये सोच के रैंडमली काम मत करिएगा कि चल ठीक है इसमें लगा देता हूं, दूसरे में बाद में यूज कर लूंगा। नहीं आया पैसा तो वो आपको सोच समझ के प्लान करना पड़ेगा। और हाँ, डीमैट अकाउंट ओपन करने के लिए लिंक डिस्क्रिप्शन में है और mutual funds में इन्वेस्ट करना चाहते हो हमारी टीम की हेल्प के थ्रू, डिस्ट्रीब्यूशन की हेल्प के थ्रू, तो लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, फॉर्म भर दीजिएगा। विद इन सेवन डेज हमारी टीम आपको कनेक्ट कर लेगी। इस आईपीओ का टोटल साइज है मात्र 169 करोड़ का, छोटा सा आईपीओ है। 122 करोड़ है फ्रेश इशू, 47 है ऑफर फॉर सेल, छोटा सा आईपीओ है। 180 शेयर्स का लॉट है रिटेल में, 14,940 रुपीस का होने वाला है। एचएनआई कैटेगरी में स्मॉल के लिए आपको 14 के लिए और बिग के लिए आपको 67 लॉट्स के लिए अप्लाई करना पड़ेगा। बीएसई एनएसई दोनों की लिस्टिंग है। क्यूआईबी के लिए 50%, रिटेल के लिए 35 और स्टैंडर्ड एचएनआई के लिए 15% का कोटा होने वाला है। नेक्स्ट फाइनेंशियल्स पे नजर डालते हैं कि अच्छे भी है या खराब है। फाइनेंशियल्स देखोगे तो टोटल एसेट्स अच्छी रेट से ग्रो कर रहा है, रफली 500 करोड़ में पहुंच गया है। रेवेन्यू 2023 वर्सेस 2024 में 16% की ग्रोथ रेट है। रेवेन्यू इतना नहीं बढ़ा है, पर आईपीओ से जस्ट पहले प्रॉफिटेबिलिटी 74% से इंक्रीज हुई है, जो आपके आईब्रोज को इंक्रीज करने के लिए अच्छी है। देखो होता क्या है, कंपनी का रेवेन्यू बढ़े, प्रॉफिट बढ़े, समझ आता है। रेवेन्यू तो बहुत मामूली बढ़ा है, प्रॉफिट बहुत ज्यादा बढ़ा है, तो कई बार ऐसा भी होता है कि जस्ट बिकॉज ऑफ आईपीओ आने वाला है, कंपनी थोड़ा सा ज्यादा प्रॉफिट दिखा रही है। इस चीज को आप just back of the mind रख लीजिएगा, मैं कोई नेगेटिव पॉइंट नहीं बोल रहा, जस्ट आपके लिए क्वेश्चन रेज कर रहा हूं। 677 करोड़ का होने वाला है टोटल मार्केट कैपिटलाइजेशन, 20% का रिटर्न ऑन इक्विटी, 16% का रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड है, ओके है। डेट है कंपनी के ऊपर 243 करोड़ का, रफली रफली 1.41 का है debt to equity ratio on the higher side है। ईपीएस निकल के आ रहा है 4.42 का, पी निकल के आ रहा है 18 का। वैल्यूएशन कंफर्टेबल है, बहुत महंगे नहीं है, ऐसा हमें प्रतीत हो रहा है। इस आईपीओ में रिस्क फैक्टर्स या फिर नेगेटिव फैक्टर्स क्या है या इंटरनल रिस्क क्या है वो मैं आपके साथ शेयर कर देता हूं। सबसे पहले कंपनी की जो मेन मैन्युफैक्चरिंग यूनिट है वो मध्य प्रदेश पीतमपुरा में है, सिंगल जगह लोकेशन रिस्क है मैन्युफैक्चरिंग से रिलेटेड। सेकंड, ये कंपनी का मेनली काम प्लास्टिक से अराउंड होता है। आजकल हम सभी देख रहे हैं कि प्लास्टिक के अगेंस्ट में अवेयरनेस बढ़ रही है। अगर वो अवेयरनेस बढ़ती है तो कंपनी का बिजनेस इंपैक्ट हो सकता है। एंड फाइनली कंपनी का अच्छा खासा पैसा एक्सपोर्ट से आता है, 63% एज ऑन सितंबर 2023। मतलब फॉरेन एक्सचेंज से काफी ज्यादा एक्सपोजर है कंपनी का, फॉरेन एक्सचेंज की वॉलेटिलिटी का कंपनी के ऊपर इंपैक्ट होगा, इस पॉइंट को ध्यान रखिएगा। ये इसके इंटरनल रिस्क फैक्टर्स है। ऑब्जेक्ट क्या है इशू का? रिपेमेंट करना है अपनी बोरिंग्स का, सब्सिडरीज में इन्वेस्टमेंट करना है, इन्वेस्टमेंट के क्या रिजल्ट्स आएंगे सब्सिडरीज में वो अभी एक क्वेश्चन मार्क है। फंडिंग करनी है वर्किंग कैपिटल रिक्वायरमेंट, कुछ और इन्वेस्टमेंट्स भी करना है वर्किंग कैपिटल के लिए सब्सिडरीज में, एंड जनरल कॉर्पोरेट पर्पसेस। जिस समय मैं ये वीडियो बना रहा हूं उस समय as per sources grey market premium होने वाला है इस आईपीओ का आठ रुपया, 83 रुपीस का इशू प्राइस, आठ रुपया का है ग्रे मार्केट प्रीमियम, रफली 9.64% का मामूली बहुत छोटा ग्रे मार्केट प्रीमियम है। रिटेल में हजार रुपए की प्रॉफिट की एक्सपेक्टेशंस और एचएनआई कैटेगरी में पंद्रह हजार रुपए की प्रॉफिट की एक्सपेक्टेशंस हो रही है as per grey market premium. तो ये हो चुका है इस आईपीओ का कंप्लीट रिव्यू। मैंने आपको रिस्क फैक्टर्स भी बता दिए, वैल्यूएशंस भी बता दी। पीयर कंपैरिजन की बात करें तो कमर्शियल सिंक होता है जिसका पी रेशियो आजकल चल रहा है 37 का, इम्बी इंडस्ट्रीज होता है जिसका पी रेशियो 22 का, ऋषि टेक्टेक्स होता है जिसका पी रेशियो चल रहा है 33 का। तो वैल्यूएशन कंपनी का ठीक वैल्यूएशन पे आ रहा है क्योंकि हमारी कंपनी की प्रॉफिटेबिलिटी रिसेंटली बढ़ी है, इसके कारण हमें वैल्यूएशन ठीक लग रहा है। अगर हम पुरानी प्रॉफिटेबिलिटी से कंपेयर करेंगे तो लगेगा वैल्यूएशन अच्छा ही है, सस्ता तो नहीं है, पर रिसेंटली प्रॉफिटेबिलिटी बढ़ने के कारण यहां पे आपको वैल्यूएशन कंपैरेटिवली ठीक दिख रहा है। ओवरऑल एक नॉर्मल आईपीओ है, एक जेनरिक आईपीओ है जो बीच में आ गया है, एक ऐसा आईपीओ है जिसके लिए मैं बहुत ज्यादा एक्साइटेड नहीं हूं, पर छोटा आईपीओ है, छोटे प्राइस का आईपीओ है, तो शायद हमें सब्सक्रिप्शन मिल रहा हुआ, एंकर बुक अच्छी हुई तो मैं इसको और स्टडी रहने में इंटरेस्टेड रहूंगा। अगर मेरे पास फंड्स लिमिटेड है और बहुत कंट्रोल्ड फंड्स है, मेरे पास हर आईपीओ में अप्लाई करने के लिए फंड्स नहीं है, तो प्रोबेबली मेरे पास और भी काफी सारे ऑप्शंस है जिन्हें प्रॉपरली पहले स्टडी करना पड़ेगा, फिर हमें इस आईपीओ का डिसीजन बनाना पड़ेगा। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट पार्ट पर जिसका नाम है एक्सपेक्टेशंस फ्रॉम टुमारोज मार्केट।
आज के दिन के मार्केट को अगर मैं एक लाइन में आज के दिन के मार्केट को एक लाइन में समराइज करूं, खाया पिया कुछ नहीं, ग्लास थोड़ा बारह आना, परफेक्टली प्रीमियम मीटिंग का मार्केट चल रहा था। आपको पता है पिछले एक महीने से मैं कह रहा हूं, अगर ऑप्शन राइटर्स हो तो वापस आपका समय मार्केट में आ चुका है। निफ्टी को अगर आप चेकआउट करोगे तो उससे पहले पुट कॉल रेशियो 1.2 का है, कंफर्टेबल है, एफआईएस बाइंग कर रहे हैं, डीआईएस बाइंग कर रहे हैं, मार्केट अभी तक एज सच स्टेबलाइज हो रहा है, कंफर्टेबल दिखा रहा है। अब मार्केट ने अपनी एक रेंज बना ली है, जब तक मार्केट 25,200 एंड 25,350 के बीच में अटका हुआ है, प्रीमियम मीटिंग मार्केट बना रहेगा कल के दिन भी। मतलब जब तक निफ्टी की ये दो रेंज नहीं टूटती हम कोई भी डायरेक्शनल काम नहीं कर पाएंगे इवन इंट्राडे के लिए। डायरेक्शनल काम कल के दिन करना हुआ तो सबसे मेन फोकस रहेगा बैंक निफ्टी का। जिस तरीके से बैंक निफ्टी ने आज के दिन जाते जाते 51,500 की रेंज तोड़ के ऊपर गया है, यहां पे पॉजिटिव स्टैंड के साथ कल के दिन ये ध्यान रहेगा, क्योंकि कल के दिन हमारे सामने वीकली एक्सपायरी भी है बैंक निफ्टी की। अगर ये रिटेस्ट करके देखो, ये यहां पे इसने निकाला है इस रेंज को, पर रिटेस्ट का एरिया अभी भी हमारा 51,200 का रहेगा। मतलब ये रिटेस्ट करता है 51,200 पे तो वापस से एक बार हमारा फोकस रहेगा on the positive side. Momentum चल रहा है, मोमेंटम में निकलता है तो बैंक निफ्टी पे ही फोकस रहेगा। तो कल के दिन निफ्टी को रेंज को हम ध्यान में रखेंगे, रेंज के बिना काम नहीं करेंगे। बैंक निफ्टी ने क्योंकि आज के दिन जाते जाते रेंज को तोड़ा है, अगर ये पहले आधे घंटे में इस रेंज के ऊपर मेंटेन रह पाता है तो कल के दिन वापस से बैंक निफ्टी लीड कर सकता है मूव को, जिसके ऊपर हमारा ध्यान रहना चाहिए। बाय चांस हमें डिप मिलता है तो 51,200 हमारा अल्टीमेट सपोर्ट के लेवल की एडिशन का लेवल और अल्टीमेट स्टॉप भी होना चाहिए अगर हमारी कोई रैंडम ऊपर की साइड कहीं पे भी कोई भी बुलिश पोजीशन है तो। फोकस कल के दिन बैंक निफ्टी में रहेगा। प्री मीटिंग का काम भी अगर हमें करना है बैंक निफ्टी में भी तो फर्स्ट हाफ में कर सकते हैं 10 से 12:30 के आसपास तक का, उसके बाद रुकना पड़ेगा बिकॉज सेकेंड हाफ में अगर कल मोमेंटम पकड़ता है इधर साइड में तो बैंक निफ्टी में फोकस रहेगा। टुमारो इस तरीके के चार्ट देखने के बाद मुझे ऐसा लग रहा है कि 10 ईएमए की स्ट्रैटेजी का दिन हो सकता है, तो 10 ईएमए की स्ट्रैटेजी को रिवाइज कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट रहेगा। ज्यादा कुछ आज डिस्कस करने के लिए है नहीं बिकॉज मार्केट भी स्टेटस को मेंटेन कर रहा है, ऐसा ज्यादा कुछ हुआ नहीं है। आज के दिन निफ्टी तो एकदम प्रीमियम मीट किया। स्मॉल कैप मिड कैप में आपका अगर पोर्टफोलियो हैवी होगा तो वहां पे आपको लगा होगा यार फालतू मेरे वाले स्टॉक्स तो टूटे गए, थोड़े बहुत बढ़ गए, पर मेरे वाले स्टॉक्स की तो पिटाई हुई। बैंक निफ्टी में मोमेंटम मिल गया छोटा मोटा, ओवरऑल एक नॉन इवेंट वाला दिन था। अगर ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करे बिना मत जाइएगा। Open for all Telegram channel को ज्वाइन कर लीजिएगा, काफी important update during the market hours में वहां पे डालता रहता हूं। See you very soon, subscribe करके ही जाना चैनल को।